नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
कोरोना से बचने को 30 अप्रैल तक कड़ाई लागू, गृह मंत्रालय के निर्देश। देश भर में बढ़ रहे कोरोना वायरस महामारी के मामले पर नियंत्रण हासिल करने के लिए भारत सरकार के गृह मंत्रालय ने मंगलवार को फिर से दिशा निर्देश जारी किए हैं। बता दें, सरकार के मुताबिक 1 अप्रैल से 30 अप्रैल तक कड़ाई पूरे देश में प्रभावी होगा। नए निर्देशों के मुताबिक 1 अप्रैल 2021 से 30 अप्रैल 2021 तक राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों में कोरोना टेस्ट, ट्रैकिंग और ट्रीटमेंट प्रोटोकॉल को सख्ती से लागू करने की हिदायत दी गई है। इसके साथ ही झारखंड में भी गृह मंत्रालय के ताज़ा आदेश लागू हो गए हैं। अब कोरोना को लेकर अधिक सतर्कता बरती जानी है। दूसरे राज्यों से झारखंड आने वालों की होगी कोरोना जांच। झारखंड में फिर से कोरोना संक्रमण की रफ्तार तेज हो गई है। हालांकि सरकार हर संभव कोशिश कर रही है कि इसे काबू में लाया जाए। स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता ने कहा कि कोरोना मरीजों की बढ़ती संख्या को देखते हुए बाहर से राज्य आने वालों की कोरोना जांच की जाएगी। राज्य में जहां भी जांच की जरूरत होगी वहां जांच में तेजी लाई जाएगी। बता दें, स्वास्थ्य मंत्री ने कहा कि रांची और जमशेदपुर में तेजी से कोरोना के मामले बढ़ते नजर आ रहे हैं। दोनों शहरों में कोरोना संक्रमण तेजी से बढ़ रहा है। सरकार इसकी समीक्षा करने में जुटी हुई है। बता दें कि राज्य में लगातार दो तीन दिनों तक सौ से अधिक नए कोरोना मरीज मिलने के बाद रविवार को तिरासी मरीज मिले थे। झारखंड विधानसभा का बजट सत्र अनिश्चित काल के लिए स्थगित। झारखंड विधानसभा का बजट सत्र मंगलवार को अनिश्चित काल के लिए स्थगित हो गया। बता दें, विधानसभा अध्यक्ष रविंद्रनाथ महतो ने देर शाम तक सदन की चली कार्यवाही के बाद सदन की कार्यवाही को अनिश्चित काल के लिए स्थगित करने की घोषणा की। बता दें, विधानसभा अध्यक्ष ने अपने समापन संबोधन में कहा कि बजट सत्र में चालू वित्तीय वर्ष का अनुपूरक बजट, आर्थिक सर्वेक्षण और अगले वित्तीय वर्ष का आम बजट पेश करने के साथ ही कुल दस विधेयक पेश किए गए, जिसमें नौ विधेयकों को मंजूरी प्रदान की गई और एक विधेयक को प्रवर समिति को सौंप दिया गया। उन्होंने बजट सत्र के सुचारू संचालन में पक्ष विपक्ष के सभी सदस्यों, अधिकारियों, विधानसभा सचिवालय के पदाधिकारियों, कर्मचारियों और सुरक्षाकर्मियों समेत अन्य के प्रति आभार व्यक्त किया। निजी कंपनियों में स्थानीय को पचहत्तर फीसदी नौकरी पर नहीं लगी मुहर। झारखंड के स्थानीय युवाओं के नियोजन से जुड़ा विधेयक विधानसभा में पास नहीं हो सका। बता दें, इस विधेयक के तहत निजी क्षेत्र की कंपनियों में स्थानीय युवाओं को पचहत्तर फीसदी आरक्षण दिया जाना है। विधेयक में कई त्रुटियां सामने आई। कुल 22 विधायकों ने संशोधन प्रस्ताव लाया था, जिसके बाद मुख्यमंत्री ने इस विधेयक को प्रवर समिति के समक्ष भेजने का निर्णय लिया है। उल्लेखनीय है कि इस नियम के तहत राज्य के सभी एलएलपी लिमिटेड, प्राइवेट लिमिटेड कंपनियों में पचहत्तर फीसदी युवाओं के लिए नौकरी आरक्षित किया जाना है।
माओवादियों ने 24-25 मार्च को किया बंद का ऐलान। प्रतिबंधित नक्सली संगठन भाकपा माओवादी ने बिहार के गया जिले में मुठभेड़ में चार नक्सलियों के मारे जाने के विरोध में 24 और 25 मार्च को दक्षिणी बिहार और पश्चिमी झारखंड को बंद रखने का ऐलान किया है। बता दें, भाकपा माओवादी ने इस संबंध में प्रेस विज्ञप्ति जारी कर 16 मार्च को डुमरिया प्रखंड के छकरबंधा जंगल में कोबरा, सीआरपीएफ और नक्सलियों के बीच हुई मुठभेड़ को फर्जी मुठभेड़ बताया है। पोस्टर के माध्यम से नक्सलियों ने पुलिस पर साजिश के तहत अमरेश, शिवपूजन, सीता, उदय की गोली मारकर हत्या कर दिए जाने का आरोप लगाया है। विज्ञप्ति के माध्यम से कहा गया है कि पुलिस मुठभेड़ में मारे जाने की बात बताकर श्रेय लेना चाहती है, लेकिन यह नक्सली नेताओं की हत्या है, मुठभेड़ नहीं। कोरोना संक्रमण के कारण अभी पूरी छूट नहीं, मुख्यमंत्री। झारखंड के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने विधानसभा में मंगलवार को कहा है कि वैश्विक महामारी कोरोना संक्रमण के मद्देनजर अभी राज्य में पूरी छूट नहीं दी गई है, बड़ी मीटिंग की अनुमति नहीं दी गई है। वहीं आठवीं कक्षा से नीचे के सभी क्लास को बंद रखा गया है। सरकार पूरी तरह से सतर्कता से आगे बढ़ रही है। कुछ समय बीतने के बाद यह बताया जा सकता है कि राज्य को किस तरह से दिशा देना है। उन्होंने कहा कि एक चुनौती का सामना कर निकल गए हैं, दूसरी चुनौती बड़ी होगी या छोटी अभी कहना मुश्किल है। हेमंत सोरेन ने कहा कि देश में ऐसी लोकतांत्रिक व्यवस्था है जिसमें तरह तरह के मजहब, भाषा, धर्म, समुदाय के लोग रहते हैं और इनकी अलग अलग व्यवस्था और भिन्न भिन्न पर्व त्यौहार है। झारखंड में सात सौ पचासी रुपया प्रति सौ घन फुट की दर से ऑनलाइन मिलेगा बालू। जल्द ही आपको बालू के लिए दर दर भटकना नहीं पड़ेगा। बता दें, राज्य सरकार की ओर से तैयार कराए जा रहे वेबसाइट पर ऑनलाइन बुक कराने से आपके घर पर बालू की होम डिलीवरी होगी। इसके लिए आपको सात सौ पचासी रुपये प्रति घन फुट की दर से परिवहन लागत के साथ पैसा जमा करना होगा। परिवहन लागत प्रति किलोमीटर जल्द ही तय कर ली जाएगी। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने विधानसभा में बजट सत्र के समापन के मौके पर इसकी घोषणा की है। मुख्यमंत्री ने कहा कि बालू घाटों की नीलामी से पहले लोगों को परेशानी से बचाने के लिए यह व्यवस्था जल्द ही लागू कर दी जाएगी। रामनवमी सरहुल जुलूस पर रोक, मुख्यमंत्री। झारखंड के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने मंगलवार को एक पर एक कई बड़े फैसले का ऐलान किया है। बता दें, सीएम ने कहा कि कोरोना वायरस महामारी के बढ़ने के चलते इस बार रामनवमी और सरहुल जुलूस निकालने पर रोक लगा दी गई है। उन्होंने कहा कि इस बार रामनवमी सरहुल जुलूस नहीं निकलेगा। सीएम ने कहा कि बालू खरीदने के लिए पोर्टल पर ऑनलाइन पैसा जमा किए जाएंगे। रांची एयरपोर्ट पर 30 अप्रैल तक तमाम फ्लाइटें कैंसिल। रांची के बिरसा मुंडा एयरपोर्ट पर रनवे की रीकारपेटिंग का काम 1 अप्रैल से शुरू होने वाला है। इस वजह से रांची एयरपोर्ट से सुबह 10 बजे से शाम 6 बजे तक उड़ान स्थगित रहेगी। झारखंड में 130 नए केस मिले हैं। झारखंड में कुल मौत की संख्या एक हज़ार अंठानवे है। वहीं एक्टिव केस की संख्या आठ सौ चौवन है। भारत में सैंतालीस हज़ार दो सौ उनचालीस नए केस मिले हैं। भारत में कुल मौत की संख्या एक लाख साठ हज़ार चार सौ।